डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं मेरा channel MLT hub with Kamran. कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है Amoebiasis. वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले बात करते हैं कि Amoebiasis क्या है। Amoebiasis को अमीबिक डाइसेंट्री भी कहा जाता है। ये एक parasitic infection है और ये parasitic infection इंसानी आंतों को मुतासिर करता है। मलेरिया के बाद पूरी दुनिया में ये दूसरे नंबर पर parasitic infection या बीमारी है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा अमवात वाक़या होती हैं। अगर हम बात करें कि इस अमीबिक इन्फेक्शन की वजह क्या चीज़ बनती है तो एक पैरासाइट है जिसका नाम है entamoeba histolytica, तो इसकी वजह से Amoebiasis होता है। ये पैरासाइट एनएरोबिक पैरासाइट है और ये दो शक्लों में पाया जाता है। पहली शक्ल जो है उसे ट्रोफोजॉइट कहा जाता है। आप अपनी स्क्रीन पर इस पिक्चर को देख सकते हैं, इस तरह से हमें ये नज़र आता है और ये स्टूल की पिक्चर भी आप देख सकते हैं। तो ये बहुत स्लोली मूवमेंट करता है और जब ये ट्रोफोजॉइट फॉर्म में होता है तो बीमारी के जो अलामात हैं वो आ जाते हैं इंसान में। दूसरी जो शक्ल है उसे कहा जाता है सिस्ट फॉर्म, और सिस्ट फॉर्म इसकी जो है वो इन्फेक्टिव फॉर्म होती है, यानी ये पहले जब जिस्म में आता है तो ये सिस्ट फॉर्म में होता है, लेकिन ये इनएक्टिव स्टेज होता है। फिर ये सिस्ट चेंज हो जाता है ट्रोफोजॉइट फॉर्म में, जो कि एक्टिव फॉर्म इसकी होती है। तो सिस्ट की जो शेप है, जो शक्ल है, वो आप देख सकते हैं, वो हमें स्टूल माइक्रोस्कोपी में इस शक्ल में नज़र आता है। बात करते हैं कि entamoeba histolytica का Life cycle क्या है, ये कैसे इंसानों में मुंतकिल होता है, किस फॉर्म में होता है। तो सबसे पहले एक इंसान जिसे Amoebiasis हो तो उसके स्टूल में जो सिस्ट फॉर्म है वो खारिज होती है। वो सिस्ट अगर चले जाएं कहीं पर ज़मीन में मौजूद जो सब्जियां हैं, अगर उसमें वो चला जाए, या जो पानी है पीने का अगर उसमें वो सिस्ट चला जाए, या अगर एक ऐसा इंसान है जिसे Amoebiasis हो, वो अपने हाथ ठीक तरह से ना धोता हो वॉशरूम से फारिग होने के बाद, वो उन हाथों से लोगों के लिए खाना बनाता हो या वो उन हाथों से लोगों के साथ मिलता हो, तो ये सिस्ट फॉर्म फिर इंसानों में चली जाती है मुंह के रास्ते से। और जैसे ही ये सिस्ट फॉर्म छोटी आंत में जाती है तो इससे ट्रोफोजॉइट बन जाता है, जो कि एक्टिव फॉर्म होता है इस पैरासाइट का। और इस फॉर्म में जो ट्रोफोजॉइट फॉर्म है तो जो अलामात हैं बीमारी के वो भी आना शुरू हो जाते हैं। छोटी आंत से ये ट्रोफोजॉइट चला जाता है बड़ी आंत में, और बड़ी आंत में जाने के बाद ये ट्रोफोजॉइट दोबारा से नए सिस्ट बना देता है और फिर इसी बीमार के स्टूल में जो सिस्ट फॉर्म है और जो ट्रोफोजॉइट फॉर्म है वो दोबारा से खारिज होते हैं। और अगर दोबारा से ये जाएंगे इस किसी भी ज़मीन में मौजूद सब्जियां या पीने का जो पानी है उसे गंदा करेंगे तो और लोगों को फिर ये सिस्ट फॉर्म दाखिल हो सकता है और उन्हें भी Amoebiasis का इन्फेक्शन हो सकता है। अभी बात करते हैं कि Amoebiasis में अलामात क्या होती हैं मरीज़ में। तो सबसे जो बड़ी अलामत है वो ये है कि पेट ख़राब हो जाता है लेकिन खून उसमें आता है। इसके अलावा मरीज़ को बुखार होता है, पेट में मरोड़ उठते हैं, मरीज़ का वज़न कम हो जाता है। इसके अलावा मरीज़ का खाने को दिल नहीं करता, जो मैदे का रीजन होता है वहाँ पर दर्द होता है और मरीज़ को मतली की शिकायत भी होती है बार बार। यहाँ पर एक चीज़ आप नोट करोगे, अगर इस अमीबा का इलाज ना किया जाए वक्त पर तो एक वक्त ऐसा भी आ सकता है कि ये अमीबा दिमाग को भी मुतासिर कर सकता है, फेफड़ों को भी मुतासिर कर सकता है और जिगर को भी मुतासिर कर सकता है। बात करते हैं कि Amoebiasis या Entamoeba histolytica की तशख़ीस लेबॉर्ट्रीज़ में कैसे की जाती है। तो जो सबसे आम टेस्ट है और जो कि बहुत ज़्यादा किया जाता है और जिससे बहुत आसानी से इसका पता चल जाता है तो वो स्टूल रूटीन एग्जामिनेशन है, जिसमें सिस्ट और ट्रोफोजॉइड फॉर्म हम देख सकते हैं। इसके अलावा अगर इस अमीबा की वजह से कोई ज़ख़म बन गया है जिस्म के किसी हिस्से में या फेफड़ों में बन गया है या जिगर में बन गया है या आंतों में बन गया है तो उससे बायोप्सी ली जाती है और उससे भी पता लगाया जा सकता है। जिगर में अगर एब्सेस हो गया है तो वहाँ से फ्लूइड लिया जाता है और उसका मुआयना भी किया जाता है। इसके अलावा लेटेक्स एग्लूटिनेशन टेस्ट भी इसके लिए अवेलेबल है। इनडायरेक्ट हीम एग्लूटिनेशन टेस्ट भी किया जाता है, ELISA test भी किया जाता है एंटीजन और एंटीबॉडी दोनों के लिए। लेकिन जो सबसे आम टेस्ट होता है लेबॉर्ट्रीज़ में इसके लिए तो वो स्टूल रूटीन एग्जामिनेशन होता है। बात करते हैं इलाज की कि Amoebiasis का इलाज क्या है। तो इसके लिए मेट्रोनिडाजोल टेबलेट दी जाती है तकरीबन 10 दिन के लिए। और इसके अलावा एक दूसरा ड्रग है जो कि बहुत ज़बरदस्त है और जो कि ट्रोफोजॉइड फॉर्म के लिए बहुत बेस्ट है और वो है टीनिडाजोल। तो इसका असर उन पैरासाइट्स पर यानी अमीबा के उस फॉर्म पर भी होता है जो कि आंतों के अंदर हो या अगर वो आंतों से किसी और जगह पर जिस्म में मौजूद हो तो टीनोडाजोल उसमें भी काम करता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।